साउधी अरेबिया बना रहा है दुनिया की सबसे हाइटेक सिटी ये इतनी फ्यूचुरिस्टिक है कि यहाँ पेट्रोल डीजल नहीं रेनी वीबल एनरजी पर काम होगा यहाँ पीने के पानी के रिए समुद्र से पानी बनाया जाएगा इंसानों के काम रोबोट्स करेंगे नमस्कार मैं हूँ दिपाली सिन्हा आएज जानते हैं साउधी अरेबिय की मेगा सिटी के बारे नियोम सिटी साउधी अरेबिय का सबसे अंबिशिस प्रजेक्ट इस सिटी को बनाने के लिए जो प्लान किया गया है उसे सुनकर आप शायद विश्वास नहीं कर पाएंगे नियोम सिटी को डिजाइन करने के लिए टेकनोलोजी और इनोवीशन पर फोकस किया गया है इस सिटी का नाम दर लाइन होगा क्योंकि इसे 170 किलोमेटर लंबी सीधी लाइन पर बनाया जाएगा इसके तीन लेर्ज होंगे ग्राउंड लेवल, सर्विस लेर और दर स्पाइन तीसरे लेवल के नाम है दर स्पाइन, इसका नाम दर स्पाइन इसलिए रखा गया है क्योंकि ये इस शेहर का बैकपोन है इसी पर पूरा शेहर टिका होगा, यहां अल्ट्रा स्पीड ट्रांस्पोर्ट सिस्टम इतना तेज होगा कि लोगों को शेहर के एक कोने से दूसरे कोने तक पहुँचने में यानी 170 किलोमीटर स्पार करने में सिर्फ 20 मिनिट्स लगेंगे ये पूरा शेहर रेनिरीबल एनर्जी पर काम करेगा, ये शेहर रेगेस्तान पर बनेगा यहाँ पीने के पानी को बनाने के लिए बेहदी खास तकनीक का इस्तमाल किया जाने वाला है यहाँ पर ग्लास से बने बहुत बड़े क्लोग को तयार किया जा रहा है इसे समुधर के पानी से भरा जाएगा इसके बाद सोलर मिलर की मदद से ग्लास क्लोव को गर्म किया जाएगा इसके अंदर का पानी गर्म होकर वाटर वेपर में बदलेगा जिसे पाइप से बाहर निकाल लिया जाएगा नियोम सिटी के इंजिनियर्स का मानना है कि इससे हर रोज 5 करोड लीटर्स तक पानी निकाला जाएगा अब आता है दूसरा क्वेशन कि ये सिटी क्यों बनाई जा रही है कई रिपोर्ट्स में ये पता चला है कि 2052 तक दुनिया से क्रूड ओइल खत्म हो जाएगा एसे में साओधी अरेबे की क्राउन फ्रेंस मोहमत बिन सलमान साओधी अरेबे की एकोनमी को तेल से शिट करना जाते हैं इसी के तहत इस प्रोजक्ट को शुरू किया गया है और 2030 तक नियोम सिटी को बनाने की तयारी है इस city के बनने से साउधी अरेबिया की GDP में 40 billion dollars की growth होगी Neom City, Red Sea Coast और सुवेस के नाल के पास strategic location पर होने की वज़ा से दुनिया भर से entrepreneurs और businesses को attract करेगी पर इससे हमें क्या फट पड़ेगी Neom City की location एक ऐसे जगा है जहां दुनिया की 40% आपादी सर्फ 4 घंटों में पहुँच सकती है इस नायाब city को बनाने के लिए साउधी अरेबिया सरकार 500 billion dollar खर्च करेगी ये शहेड technology और innovation पे इतना based है कि इसके बनने से ये potential है कि दुनिया में चौथा industrial revolution आ जाए करेंगे जाए